अब उसके बाद हमें नेक्स्ट निकालना है expression for minimum number of teeth on pinion to avoid interference. मतलब ये आपका pinion है तो इसमें कितने टीथ होने चाहिए मिनिमम नंबर के, जिससे आप क्या है आपका इंटरफेरेंस अवॉइड किया जा सके, ठीक है। तो वो हमें एक्सप्रेशन निकालना है। तो अब ध्यान देंगे, जैसे कि आपका ये pinion है, ये pinion का बेस सर्कल है और ये पीस सर्कल है, ठीक है। वैसे ही आपका gear का ये बेस सर्कल है और ये पीस सर्कल है। तो जैसे कि मैं अब बोल रहा हूँ, ये pinion का आपका एडेंडम सर्कल कहाँ होगा, हमेशा इसके ऊपर ही होगा, पीस सर्कल के ऊपर, और इधर डेडेंडम सर्कल होगा। तो मैं pinion का एडेंडम सर्कल यहाँ बना रहा हूँ, ये आपका pinion का एडेंडम सर्कल है, pinion का ये एडेंडम सर्कल है। अब ध्यान देंगे मैं क्या बोल सकता हूँ, देखिए अब इस pinion का आप radius, P circle radius O one से ये वाली दूरी बोल सकते हो, ओ वन से पी को ये पी सर्कल रेडियस होगा, और एडेंडम सर्कल रेडियस क्या होगा, ये सेंटर है आपका pinion का ओ वन, ठीक है। यहाँ सेंटर से ओ वन पी को आप बोल सकते हो आपका पी सर्कल रेडियस। वैसे ही आप ये एडेंडम सर्कल है तो pinion के सेंटर से इसको क्या बोल सकते हो, एडेंडम सर्कल रेडियस। तो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, ये वाला दूरी है आपका आर, मतलब पी सर्कल रेडियस, और ये डिस्टेंस हो जाएगा आपका आर ए, मतलब pinion का एडेंडम सर्कल रेडियस। देखिए अब सबसे पहले ये कंसीडर करते हैं maximum value of addendum radius of pinion, मतलब इसका मैक्सिमम रेडियस कितना हो सकता है ये pinion का, ये वाला डिस्टेंस। तो इस डिस्टेंस को आप क्या लिख सकते हो, ओ वन बी भी बोल सकते हो आप इसको, ओ वन बी भी बोल सकते हो इसको। ये क्या हो जाएगा आपका ओ वन बी। तो मैक्सिमम रेडियस pinion का क्या हो सकता है, ओ वन से बी। अब ये ट्रायंगल पे हम मेन फोकस करते हैं, तो इसको मैं यहाँ पर और ड्रॉ कर देता हूँ। ये आपका ए पॉइंट और ये बी है, ये है आपका ओ वन और यहाँ पर कहीं पर होगा पी पॉइंट। तो हमारा ये वाला ट्रायंगल हमने कंसीडर किया। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है आपका, अब यहाँ पर क्या हो रहा है आपका, ये जो है इनके बीच फाई एंगल बन रहा है, तो इनके बीच क्या है, फाई एंगल बन रहा है। अब देखिए ओ वन से बी, ठीक है, ये आपका मैक्सिमम रेडियस हो सकता है, सॉरी मैक्सिमम एडेंडम रेडियस हो सकता है इस pinion के लिए, ठीक है। अब क्या है, इसको मैं, अब ये वाला हमें क्या, इसको O one B, O one से बी को हम पाइथागोरस थ्योरम से निकालते हैं, तो ये ए ओ वन और ये प्लस स्क्वायर होके ये प्लस ए बी स्क्वायर ऐसा लिख सकते हैं। अब हमें ये वाला टर्म चाहिए, देखिए ए ओ वन, तो इसको आप कैसे निकाल सकते हो, देखिए ये ओ वन से पी, यहाँ देखिए ओ वन से पी, इसको क्या लिख सकते हो, आर लिख सकते हो ओ वन से पी को, तो मैंने इसको यहाँ पर आर लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर निकालना क्या है आपको, O one A, O one A निकालना है, तो आप कैसे निकाल सकते हो ये डिस्टेंस को, आप लिख सकते हो इसके लिए कॉस फाई, ठीक है, cos phi is equal to आप क्या लिख सकते हो, ये वाला ए ओ वन और आर। तो यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो, ए ओ वन को क्या लिख सकते हो, आर कॉस फाई, ये वाला डिस्टेंस, ये ए ओ वन को कैसे निकाल सकते हो आप, A O one, sorry cos phi क्या हो जाएगा इस ट्रायंगल में, A O one divided by ये वाला, तो आप ए वन को ऐसे निकाल सकते हो। अब देखिए ए से बी को आप कैसे लिख सकते हो, A P plus P B. अब ए पी को भी आप ऐसे ही लगाओ तो आपको ये क्या मिलेगा, A P R sine phi, और पीबी को भी आप ऐसे ही रिजॉल्व करो तो आपको मिलेगा कैपिटल आर साइन फाई। ये कैपिटल आर इस, इस gear का आपका पीच सर्कल रेडियस होगा कैपिटल आर। अब इसे एक्सपांड करिए पूरे, आप ब्रैकेट ओपन करिए और एक्सपांड करिए तो आपको ये कुछ इस तरीके से रीअरेंज होगा। फिर आप इसे यहाँ से cos square phi plus sine square phi इसको वन लिख सकते हो। अब यहाँ से आपने ये वाले बाकी से आपने साइन स्क्वायर फाइव को कॉमन निकाला तो आपको अंदर में ये मिला। अब इस ये इक्वेशन में क्या करोगे आप, आर स्क्वायर को कॉमन निकालो तो आपको ये मिलेगा। उसके बाद आपका ये एक्सप्रेशन कुछ इस तरीके का होगा, ठीक है। तो स्मॉल जो आर है आपका pinion का पीच सर्कल रेडियस है, उसी प्रकार आपका जो कैपिटल आर है वो आपके gear का पीच सर्कल रेडियस होगा। उसके बाद आपका देखिए आपका जो maximum value of addendum radius of pinion ये क्या है, हमने अभी जस्ट निकाला है ये, ठीक है, ये वाला। अब इसको आगे रिजॉल्व करोगे तो ये देखिए ध्यान देंगे, अब देखिए maximum value of addendum of pinion, ठीक है, मैक्सिमम वैल्यू इस pinion के लिए क्या हो सकता है, मैंने पहले ही बताया आपका एडेंडम क्या होता है, आपका जो पीच सर्कल है और एडेंडम सर्कल इनके बीच की डिस्टेंस क्या है आपका एडेंडम कहलाता है। तो अब pinion के लिए क्या हो जाएगा आपका मैक्सिमम एडेंडम कितना होगा, देखिए पहले के डायग्राम से ये pinion के लिए जो आपका pinion है उसके लिए एडेंडम क्या हो जाएगा आपका, ये वाला देखिए पीच सर्कल है और ये आपका एडेंडम सर्कल, तो इनके बीच जो डिस्टेंस होगा, मतलब देखिए ये वाला डिस्टेंस ये क्या कहलाएगा आपका मैक्सिमम एडेंडम हो सकता है इस pinion के लिए। तो ये मैक्सिमम एडेंडम कितना हो सकता है, ओ वन बी से ये वाला इसको माइनस कर दो आपका पीच सर्कल को, ठीक है, तो ये डिस्टेंस आपका मैक्सिमम वैल्यू हो सकता है इस pinion के लिए एडेंडम का। तो आप ओ वन बी माइनस इसका रेडियस पीच सर्कल pinion का, ठीक है, स्मॉल are, इसको माइनस कर दो, तो आप इस एक्सप्रेशन को रिजॉल्व करोगे तो आपको ये कुछ मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, हम ये भी मॉड्यूल इज इक्वल टू होता है आपका डी बाई टी, ध्यान देंगे इस pinion का जो मॉड्यूल होगा वो होगा डी बाई टी, मॉड्यूल इसको बोलते हैं डी बाई टी, मतलब इस pinion के डायमीटर डिवाइडेड बाई इसके नंबर ऑफ टी, इसके रेशियो को आप बोलोगे मॉड्यूल। तो आप इसको रीअरेंज करिए। अब हमारा एडेंडम का हम वैल्यू ले लेते हैं, ए आपका एडेंडम है और एम मॉड्यूल है, इसकी वैल्यू लेते हैं हम एडेंडम का, वैल्यू ऑफ एडेंडम ये लेते हैं मॉड्यूल टाइम्स ए। अब ये क्या होगा, ये जो वैल्यू आप लिए हो ये जो मैक्सिमम एडेंडम है pinion का उससे हमेशा कम होना चाहिए, तभी आपका इंटरफेरेंस अवॉइड होगा। तो आप ये रिलेशन यूज़ करिए और इसको रिजॉल्व करोगे तो आपको ये मिनिमम ये minimum number of teeth on pinion ये वाला एक्सप्रेशन मिलेगा। तो ये एक्सप्रेशन आपको ध्यान देना है, तो ये वाला आपका एक्सप्रेशन रहेगा जिसमें आपका ध्यान देंगे इस जो कैपिटल टी है वो बड़े वाले gear में कितने टीथ हैं वो है, और जो स्मॉल टी है वो pinion में कितने नंबर ऑफ टीथ है वो है। एम आपका मॉड्यूल है और ए एडेंडम है। इसको आप कैसे निकाल सकते हो, इस pinion का जो आपका एडेंडम सर्कल रेडियस है और ये pinion का जो पीच सर्कल रेडियस है इनके बीच की दूरी, ठीक है। सिमिलरली आपकी gear के लिए भी वैसे ही होगा। तो ये था आपका expression for minimum number of teeth on pinion to avoid interference.
उसके बाद है आपका law of gearing. ये क्या होता है, ध्यान देंगे, जैसे कि आपका ये दो आपके गियर्स हो गए, ठीक है, मतलब gear व्हील हो गए जिसमें टीथ नहीं है। तो जब आपके दो gear ये व्हील हैं रोटेट करेंगे तो इनके जो कॉमन पॉइंट हो गए जिसे हम पिच पॉइंट बोलते हैं, वहाँ पर वेलोसिटी क्या होगी, कॉमन होगी, एक समान होगी, ठीक है। वहाँ पर क्या है, वेलोसिटी एक समान होगी। तो अब इस पॉइंट का वेलोसिटी कॉमन है तो आप ये लिख सकते हो, और वेलोसिटी इज इक्वल टू आप क्या लिख सकते हो, angular linear velocity is equal to क्या होता है आपका, एंगुलर वेलोसिटी इनटू रेडियस, तो आप ये कर सकते हो। अब इसको आप रीअरेंज करोगे तो एक रेशियो मिलेगा जो कि कांस्टेंट होता है, और इसी रेशियो को ही, ये जो कि कांस्टेंट होता है, इसको ही आप law of gearing कहते हो। तो जो भी प्रोफाइल law of gearing को फॉलो करता है वो सूटेबल प्रोफाइल होता है हमारे gear के लिए, ठीक है। तो ध्यान देना है, जो भी प्रोफाइल यदि आप सूटेबल बोल रहे हो लॉ मतलब gear के लिए, वो law of gearing को फॉलो करनी चाहिए, तभी वो सूटेबल प्रोफाइल कहलाएगा। सूटेबल प्रोफाइल में कौन-कौन सा होता है हमारे gear के लिए, आपका इन्वॉल्यूट प्रोफाइल होता है और साइक्लॉइडल प्रोफाइल, ये दोनों प्रोफाइल सूटेबल होते हैं gear बनाने के लिए, ठीक है, मतलब gear प्रोफाइल के लिए। उसके बाद है ये सारे फार्मूलाज हैं, ठीक है, जो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। ये सारे फार्मूलाज को आपको याद रखना है, ठीक है, ये सारे फार्मूलाज आपको याद रखने हैं, आगे न्यूमेरिकल में हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये आप न्यू-, जो फार्मूलाज है एक बार रिवाइज कर लीजिए, आप ये स्लाइड को थोड़ी देर पॉज करके रिवाइज कर लीजिए। आगे हम इस फार्मूलाज का यूज़ करेंगे न्यूमेरिकल सॉल्व करने में, और ये सारे फार्मूलाज, ये फार्मूलाज को भी आप रिवाइज कर लें।